हलो ब्यूटीज, वेलकम बेक टू माई चैनल, आज मैं सावनी स्पेशल मेकप ट्यूटियोरियल लेकर आई हो आपके लिए जो की बहुत ही कम प्रोड़क्ट के साथ मैंने ये मेकप लुक क्रियेट किया है मैंने कौन-कौन से प्रोड़क्ट कितनी रुपे की यूज किया है वो मैं वीडियो में आपको बताऊंगी तो प्लीज वीडियो को इसकी बना किये, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा मैंने फेस को अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है अब मैं हाप टी स्पून गुलाब जल लूँगी और इसे पूरे फेस में अच्छी तरह से अप्लाई करूँगी इससे क्या होगा कि मेरा फेस हाइडरेड रहेगा और ये गुलाब जल जो है वो 20 से 25 रुपे के बीच आ जाती है इसके बाद मैं निव्या की सॉफ्ट मॉस्टराइजर क्रीम यूज़ कर रही हूँ निव्या की सॉफ्ट क्रीम को डॉट डॉट करके पूरे फेस में अप्लाई करना है और ये निव्या की छोटू सी डबी जो है वो 45 रुपीज में मुझे मिली थी आप ये लोकल मार्किट से इसली पर्चस कर सकती है इसी बीच मैंने अपना जूड़ा गजरा हेर स्टैल जो है मैंने किया है आज तो मैंने ये दिखाया आपको मुझे बहुत प्यारे लगा मैंने कहा क्यों ना आज के मेकप लुक के साथ मैं गजरा ट्राइ करूँ इसके बाद मैं यूज कर रही हूँ 5 रूपीज वाली लिप ग्लोस जो कि मैं अपने लिप्स पर अप्राई करूँगी ताकि मेरा लिप हाइड्रेड रहे लिप्ग्लोस लगाने से लिप्स काफी सॉफ्ट रहता है इसके बाद फ्रेंड्स मैं अपने फेस पर लगा रही हूँ फेरल लबली जो कि एडवांस मल्टी विटमीन की है और ये छोटू सा शैशे 10 रुपे की है इसे में डॉट डॉट करके पूरे फेस पे अच्छी तरह से लगा लोगी डॉट डॉट करके लगा लेने के बाद इससे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है और इसके बाद जो काले घ्यरे पर जाती है कि और आखों की नीचे पिGmented होता है तो उनको hide करने के लिए मैं यहाँ पर और एक बार concealer की जगा मैं यहाँ पर फिर से जो फैरन लबली है मैं उसे use कर रही हूं इस तरह से साथ मैं मेरी चोटी सी प्यारी सी बेटी भी कर रही है वो भी blend कर रही है उसे मैंने बोरो प्लस दे दिया था कि तुम यह रखो और इससे तुम अपना make-up करो फैरन लबली मल्टी विटमिन को लगा लेने के बाद देखिए face कितना ही glow कर रहा है मुझे बहुत एच्छी लगती है यह शैशे और इसके बाद मेरे make-up को set करने के लिए मैं यहाँ पर टेलिकॉम powder ले रही हूं जो कि टेलिकॉम powder दस रुपी की आती है इसे लगाने के लिए मैं कोई भी powder puff यूज नहीं कर रही हूँ यहाँ पर मैं एक हैंकी लिए हूँ आप चाहे तो कोई भी cotton का कपड़ा यूज कर सकते है रुमाल के help से ही powder को अच्छी तरह से मैं set कर लूँगी ताकि जो मैंने make-up किया है वो मेरा make-up खराब ना हूँ आप चाहे तो यहाँ पर compact powder भी यूज कर सकती है इसके बाद मैं अपने eyebrow को feel करूँगी तो इसके लिए मैं 10 रुपे वाली kajal pencil यूज कर रही हूँ हलाकि 5 रुपे में भी kajal pencil अबेलेबल है market में तो मुझे उसका color थोड़ा फीका लगा तो मैंने 10 रुपे वाले लिया है इसका जो color है वो dark है इस kajal pencil के help से मैं दोनों eyebrow को अच्छी तरह से set कर लूँगी तो मैंने friends मेरे eyebrow को अच्छी तरह से set कर लिया है अब इसके बाद बारी आती है contouring की तो contouring करने के लिए मैंने 25 रुपे वाली जो मैंने local market से lipstick purchase की थी मैं उसी से आज contour करूँगी तो इस तरह से मैंने finger में लगा लिया है और इसे मैंने nose के पास इस तरह से apply करनी है और इसके बाद मैं jaw line में इस तरह से finger के help से apply करूँगी friends आप चाहें तो आप अपने हादों के help से ही बहुत ही सुन्दर सा make-up look create कर सकती है यहाँ पर ना तो मैंने कोई beauty blender यूज किया है और ना ही मैंने कोई भी brush यूज किया है आप ये देख सकती है तो यहाँ पर भी मेरा जो make-up है और जो मैं पूरी तरह से satisfy हूँ मुझे मेरे make-up बड़ा ही अच्छा लग रहा है थोड़ी सी lipstick जो है lawyer jaw line में भी मैंने apply करनी है नीचे की और इस तरह से friends आपसे एक request है अगर आपने मेरे channel को अभी तक subscribe नहीं किया तो please आप मेरे channel को subscribe कर लीजए ताकि आने वाले हर एक updates आप तक सबसे पहले पहुंच सके कर लेने के बाद अब मैं eyeshadow palette apply करूंगी तो जो यह eyeshadow palette है वो मैंने online purchase किया था और यह color board की eyeshadow palette है इसके बारे में मैं आपको कुछ बता दूँ यह जो eyeshadow palette है इसमें 56 color है और बहुत ही सुंदर-सुंदर color है और पूरे matte finishing देता है मैं अपने प्यारे-प्यारे से soft-soft से गालों पे लाली लगाने के लिए मैं यहाँ पर pink color apply करूंगी यहाँ पर मैं pink color ले रही हूं और भी brush के help से मैं गालों में blusher यूज़ कर रही हूं इस तरह से और दूसरी side में आपको finger के help से लगाना दिखाऊंगी इस तरह से यह देखिए आप blusher के लिए finger यूज़ कर सकते हैं दो उंगली के help से और एक side में brush यूज़ किया है और दूसरी side में ने finger तो आपको कैसा लग रहा है देखिए मुझे दोनों side ही प्यारे लग रहा है पर जो मैंने only के help से जो मैंने blusher लगाया वो काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है अब मेरे प्यारे प्यारे soft soft से गालों पे लाली लग चुकी है और बहुत ही अच्छा लग रहा है अब इसके बाद मैं अपने आखों पे यह brown color अप्लाई करूँगी अब के लिए मैं यह brown color लोंगी इसे मैं cotton birds के help से लगा रही हूं पर मुझे अच्छा नहीं लगा अब मैं अपने finger के help से मैंने अपने eyes को fill करना है आइशेड़ो को लगाना है इस तरह से जो मेरी eyeshadow palette है इसकी कीमत है 356 रुपीज जो कि मैंने इसे online purchase किया था brown color को अच्छे तरह से लगा लेने के बाद अब मैं यहां पर थोड़ा सा आँखों में चमकता हुआ shining देने के लिए अब मैं थोड़ी सी simri color लगाऊंगी जो कि dark pink color का होगा brown color के eyeshadow लगा लेने के बाद हाई मेरे प्यारे प्यारे से आँख कितना ही चमकीला लग रहा है कितना ही अच्छा लग रहा है इसे और ज्यादा चमकानी के लिए मैं यहां पर glittery color यूज करूँगी जो कि dark pink color का glittery color है अगर आपके पास eyeshadow palette नहीं है तो कोई बात नहीं है कोई tension वाली बात है ही नहीं आप यहां पर lipstick apply कर सकती है मैंने इस related बहुत सारे वीडियो अपलोड किये हैं और आगे भी करूँगी कि 10 रुपे की जो lipstick है उससे आप blurser और eyeshadow दोनों ही लगा सकते हैं तो आप वीडियो जाके description box पे चेक आउट कर सकती हैं तो आपके लिए बहुत ही helpful रहेगा इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ काजल पैंसिल इससे आप अपने according काजल लगा सकते हैं बर मैंने यहाँ पर मोटे मोटे से काजल लगाया हैं और इसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पर 25 रुपीज की gel eyeliner आपको यह सारे समान लोकल मार्केट से इसली पर्चस हो जाएंगे बहुत ज़्यादा महंगया नहीं है बिल्कुली affordable price के साथ हैं काजल लगा लेने के बाद आईशेडो लगा लेने के बाद जो मेरी छोटी छोटी सी आखे हैं बहुत ही प्यारी लग रही है और थोड़ी सी बड़ी बड़ी सी लग रही है मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है अब आपको मेरी चोटी-चोटी सी आँके कैसी लगी प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जुरूर बताईएगा इसके बाद बारी आती है हाइलाइटर की तो मैं इसी आईशेडो पैलेट से चम-चमाता हुआ एक हाइलाइटर की तरह जो कलर है वो मैं लगा रही हूँ अपने नाक में लाइट ब्राउन कलर की है ये और ये ऐसे हाइलाइटर बहुत ही अच्छी है इसे मैं फिंगर के हेल्प से लगा रही हूँ और बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में ऐसा कि जैसे सच में मैंने highlighter यूज किया हो बट नहीं मैंने इसी eyeshadow palette से मैंने color यूज किया है फ्रेंड सावन स्पेसल साडी ड्रेपिंग की जो वीडियो है वो मैं बहुत जल्द upload करूँगी तब तक के लिए आप मेरे इस ये जो make-up look है जो कि बिल्कुल affordable price के साथ make-up look मैंने create किया है वो आप तब तक enjoy कीजिएगा और मुझे बताईएगा कि आपको मेरा जो ये make-up look है वो कैसा लगा आपको यह देखिए जो मैंने highlighter लगाया है मेरा face कितना ही highlight हो रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में मेरी बेटी आके दिखा रही है ममा आप बहुत ही छुंदर लग रहे हो how sweet इसके बाद बारी आती है लिपिस्टिक की तो मैं यहाँ पर 10 रुपे वाली लिपिस्टिक लगाऊंगी आज तो बहुत ही प्यार है और बहुत ही shining वाली लिपिस्टिक है मैंने अपने लिप्स को पहले ही लिप गलो से हाइडरेट कर लिया था ताकि रुखे रुखे सुखे सुखे से ना रहे है मेरी लिप्स यह जो 10 रुपे वाली लिपिस्टिक है मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसकी shining भी देखिए आप कितना ही glow कर रहा है मेरा लिप्स बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में इसके बाद friends मेरा जो make-up है almost ready हो चुका है अब मैं दोबनेट में आ जाती हूँ बाकि के make-up करके यानि के साड़ी wear करके यह रहा friends I am coming मैं आ चुकी हूँ और यह रहा मेरा final look मैंने green color की necklace wear किया है और यहाँ पे मैं green color की चूड़ी और green color की earrings साथ में गजरा बन hair style इसके साथ ही अगर आप new bride हैं तो आप चाहते हैं कि पूरा मांग भरना चाहिए सिंदूर से तो मैं यह भी करके आपको दिखा देती हूँ मैं अपने पूरा मांग को भर रही हूँ सिंदूर से साबन का महिना है और new bride जिनकी new new शादी हुआ है वो भर मांग सिंदूर भरे तो बहुत ही अच्छा लगता है उनको देखने में जब मैंने मांग को सिंदूर से भर लिया तब मेरे husband जी कहा रहे थे कि अब जो make-up है वो बिल्कुल ही complete हुआ है तो पहले कुछ अधुरा-धुरा सा लग रहा था बट अभी आप अच्छी लग रहे हो और इसके बाद अगर आपको घूंगट लेनी हो तो आप इस तरह से घूंगट ले सकते हैं और अपने जो पल्लू है उसको एक टिक-टॉक पीन से बालो के साथ सिक्यूर कर दिजिएगा तो आपको एक घूंगट जहोई वो खुलेगा नहीं बिल्कुल भी हाटेगा नहीं सर से अपनी घुंगट को किस तरह से सिक्यूर करना है ताकि वो गिरे नहीं वो भी मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है वो भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेक आउट कर सकती है तो मेरे ये मेक अप लूक आपको कैसे लगा प्लीज आप कमें स्क्रिशन में जरूर बताईएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई